हेलो गाईस स्वागत है आप लोगों का फीड से हमारे नई यूटुब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे तो गाईस आज मैं आप लोग को कोटक नियो एप से आपसंस पर ट्रेडिंग कैसे करते हैं यह आज मैं आप लोग को सिखाने वाला हूँ उसके पहले अगर आप लोग कोटक नियो एप से अपना डिमेट अकाउंट ओपन नहीं करा हैं तो आप जाहिए मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे वहाँ आपको लिंक मिल जाएगा लिंक को क्लिक करिए अकाउंट ओपन करिए और कोटक नियो एप से अपना ट्रेडिंग का जर्णी स्टार्ट करिए तो आप मैं यह मान करनके चलता हूँ कि आप लोग Kodak Neo App से अपना Demet Account ओपन करा चुके हैं अब आप लोग यहाँ से Options Trading करने के लिए एकदम ready हैं तो गाइस चलिए अब हम अपने App पे चलते हैं तो गाइस आपके Kodak Neo App का Dashboard कुछ इस परकार का दिखाई देता है अभी हम लोग क्या करने वाले है? Options Trading करने वाले है तो जैसे कि आप लोग को पता है इंडिया पे Trader जो है mostly Options Trader जो है किस पर Trade करते हैं? या तो Nifty 50 या तो Bank Nifty पे Options Trading करते हैं तो हम क्या करेंगे? हम भी Bank Nifty पे Options Trading करेंगे तो यह Simple Bank Nifty Options को हम Click कर देंगे Bank N不对 के Options को Click करने के बाद यह आपको Step का Interface दिखाई देगा यह देख पार है Top पे आपको Option Chain का일 आपड़ों को दिखाई दे रहोगा तो इसी Option Chain के Options को आपड़ों को Simple Click कर देना है Option Chain के Options को Click करेंगे उसके माद आपड़ों को Kuch Step का Interface दिखाई देगा यह आप देख पार है एक साइट आपको call साइट का LTP दिखाई दर है उसको कहते है call साइट का premium call साइट का premium को आप तब बाय करेंगे जब market आपको उपर जा रही हो एक साइट आपको put side का LTP दिखाई दर होगा उसको कहते है put side का premium Put aside के premium को आप तब बाय करेंगे जब Market आपको नीचे गिर रही हो ध्यार रखेगा दोनों condition पे आपको बाय करना है Market उपर जा रही है, Callback करना है Market नीचे गिर रही है, Putback करना है और यह जो बीच पर आपको डेटा दिखाई दे रहा है 52,600, 52,700, 52,400, यह क्या है आपका, यह आपका strike price है, तो अभी हमको ऐसा लग रहा है guys, market हमारा उपर जाना चाहती है, market हमारा उपर जाना चाहती है, तो हम क्या करेंगे, market हमारा उपर जाना चाहती है, तो हम simple call buy करेंगे, ओके, तो चलिए हम call site के एक premium को select करते हैं, और options setting करते ह हैं, तो call site के लिए हमारे पास एक premium है guys, 53,900 का, 53,900 का हमारा strike price है, जिसका premium चर रहा है, 34,500 रुपया, 35,000 रुपया, something चर रहा है, तो इसी premium को हम क्या करेंगे, simple click करेंगे, select करेंगे, select करने के बाद यह देख पार है, नीचे पे आपको buy और sell को options दिखाई दे रहा है, तो चुकि हम एक क्या है, options buyer है, तो हम simple buy options को click करेंगे, buy options को click करेंगे, उसके बाद आपको कुछ step का interface दिखाई देगा, यहां आपको quantity rate कर देना है, आप कितने quantity के साथ trade करना चाहते हैं, तो अभी हम चीज़ा सीख रहे हैं, इसलिए हम 15 quantity, यानि कि एक lot के साथ trade करना चाहते है उसके उपर में आप देखेंगे, overnight और intraday का option आप लोगों को दिखाई दे रहोगा, तो intraday का option select कर देना है, quantity जैसे कि मैंने बताया, अभी हम चीज़ा सीख रहे हैं, इसलिए हम 15 quantity के साथ trade करने के लिए जाएंगे, उसके बाद guys, order type पे आपको market select कर देना है, product type पे आपक free है, आपको कुछ charges देना पड़ेगा, वो charges आप सेभी को दे रहे है, KOTAK निया है आपको, आप एक भी पैसा नहीं दे रहे हैं, तो यह एक दाव माइन पे सेट करके रखना है, KOTAK एपको आप एक भी पैसा नहीं दे रहे हैं, तो यह है free brokerage, free brokerage का आप मज़ा लिजे, है और अगर आप फ्री में ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो जैसे कि मैंने आपको बताया है आपको मेरे description box पे जाना है वहाँ link मिल जाएगा link करिए account open करिए तो account I think आप लोग open कर चुके होंगे अब यह आप लोग समझे यह क्या-क्या प्रोडक्त यह क्या-क्या चीजह मैंने यहाँ add किया है टॉप इंट्रडे रखा quantity add किया order type market रखा product type MIS रखा और यह so advanced options उसके निचे यह green tick आप लोग को लगाते है है set the above setting as a default वो green tick लगाते है और आपको simple swipe to buy के options को क्लिक कर देना है आपको order market हो जाएगा ठीक है आपको order market हो गया अब आपको देखना है कि आपका प्रोफिडे लॉस कहां पे चल रहा है तो आपको हलका सा वैक करना है एक पर और वैक करना है और यह आप देख पार है नीचे पर आपको home watch list orders portfolio और invest option आप लोगों को दिखाई दे रहा है तो आप लोगों को simple यह portfolio के options को क्लिक कर देना है अब जैसी आप portfolio के options को क्लिक करेंगे यह आप देख पार है उपर पे आपका profit and loss चलना शुरू हो चुका है आप कौन से range पेंटरी के हैं आप 35 उर्पया 60 पैसे के range पेंटरी के हैं और अभी इसका price चल रहा है 35 उर्पया 65 पैसा 35 उर्पया 90 पैसा इस टाइप से आपका price चल रहा है इसलिए आपको यहां कुछ profit दिखाई दे रहा है तो इस टाइप से कोटक new app से अगर आप ट्रेडिंग करेंगे तो इस टाइप से आपको profit and loss दिखाई देता है अगर आपको green पर data दिखाई दे रहा है यानि कि आपको profit हो रहा है और अगर आपको red पर data दिखाई दे रहा है यानि कि आपको loss हो रहा है ठीक है तो इस टाइप से guys आप लोग कोटक new app से options trading करेंगे काफी असान है है और easy to use है आप असानी से इसका use कर सकते है ठीक है और अब यार मुझे sufficient profit हो गया है मुझे आप यहां से exit होना है या मुझे sufficient loss हो गया मुझे यहां से exit होना है मुझे बिल्कुल भी यहां नहीं रूपना तो आपका यह जो profit and loss चलते रहेगा ना profit and loss चलते रहेगा बस उसे को simple click करना है click करने के बदद आपको sell to is corrupt के option में आ जाना है यह देखिए corner पर दिखाई दर है है ना और उसके बद यहां पर आपको एक important काम करना है important काम आपका यह रहेगा order type पर आपको market select कर देना है market select करने के बद आपको simple swipe to sell के options को click कर देना है है ना आप order से exit हो जाएंगे and आपका यहां order भी close हो जाएगा ठीक है और जहां पर आ options थोड़ा सा risky है आप यहां से unlimited पैसा भी बना सकते हैं unlimited loss भी कर सकते हैं बस थोड़ा सा आपको carefully trade करना है अगर आपका profit पर है trade तो आपको उसको number trail करना है बड़ा profit बनाना है अगर आपको loss पर दिखाई दर है trade तो उसको close कर देना है exit हो जाना है बिलकुल भी यहां नहीं नहीं रोकना है ओके तो इस टैप से आप लोग क्या करेंगे को टक निव एप से option शर्डिंग करेंगे exit हो जाएंगे और कुछ भी query होगा तो आप लोग comment box पे अपना comments करिएगा मैं आप लोगो reply करूँगा और आप लोगो कुछीजे समझाने की कोसिस करूँगा ओके चले बार